आप सभी लोगों को अमबेटकर जैन्ती और महावीर जैन्ती की हार्दिक शुब कामना है आज 14 परेल और आज के दिन उत्तर परदेश और बिहार के अधिकाश हिस्सों में लोग सत्वान नाम का त्योहर मनाते हैं अधिकास में वह सभी लोग सत्तू खाके आज का त्योहर मनाते हैं तो विकास का आज का वीडियो अप्शूरू से आं तक पूरा देखे जिसमें हम आपको यहीं बताएंगे कि आखे आज के दिन लोग सत्तू या सत्वा क्यों खाते हैं जिस तरह से मकरशंक्रान ते के दिन खिचनी खाके या तिवार मनाते हैं ठीक उसी प्रकार से आज के दिन लोंग सत्तु खाके या तिवार मनाते हैं तो आज का वीडियो आप अंतर देखें जिसमें हम आपको यह बताएंगे कि आखिर सत्तु क्यों खायाता है इससे पहले कि हम आगे बले आप जड़ा इस फिग कर सब्सक्राइबर काफी कम हैं आखिर आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो अब हम आपको बताने वाले हैं कि आज की दिन लोग प्राया सत्तू क्यों खाते हैं एक्चॉल में जिस टाइम पे या तेवार मनाया था उस टाइम पे पूरे उत्तर भारत में गर्मी काफी परचन रूप धारन कर लेती है जिस से शरीर का तापमान तो बढ़ता ही बढ़ता है और कई सारी बीमारियां भी पकड़ लेती है और जो सत्तू या सत्तूआ लोग ख में रहता है और या एक अनाज है आपनों को बताते सत्तू एक्चॉल में भूने वे जने का बनता है जिसका कोई साइड एफेक्ट नहीं होता है सत्तू में परचूर मात्रा में प्रोटीन होता है लिवर मस्बूर बनता है और साथ में एसीडिटी की समस्या भी नहीं होती ह गर्मी की तपिश से रक्षा करता है देर तक भूक नहीं लगने देता है लू का खत्रा कम करते हुए प्यास जगाय रखता है या डाविटी सहीद लो और हाई ब्लड प्रेशर को भी काबू में रखता है सत्तू, कफ, पित, ठकावट, भूक, प्यास और आखों की बिमारी को काबू में रखता है और इतनी ज़्यादा इसके फायदे होते हैं इसलिए उत्तर बिहार और उत्तर परदेश के कई सारी हिस्सों में आज की दिन सत्तू खाके या दिन मनाते हैं तो उम्मीद करते हैं कि आपको आज का वीडियो जरूर पसंद आए तो जरूर से आज की वी लिंक आपको नजर आएगा साथ में इसक्रीन फिर भी नजर आएगा वहां से आप हमेश फालो कर सकते हैं इस्टाग्राम पे तो अब मिलते हैं से फिर किसी और वीडियो में तब तक लिए गुडबाई एंड टेक केर